अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज हम करने वाले हैं Exercise 19.2 Class10 की। वैसे किसी भी क्लास की हो, ये आज आप सीखेंगे determinants फाइंड आउट करना। हम दो तरीके से डेटरमिनेंट्स, मतलब दो तरीके से डेटरमिनेंट का तरीका तो एक ही होता है, लेकिन हम दो मैट्रिक्स पे अप्लाई करेंगे, एक टू बाय टू वाला और एक थ्री बाय थ्री वाला। सही है। अच्छा, पहले मैं क्वेश्चंस लिख देती हूँ किस तरह के क्वेश्चन है हमारे पास। मैं दो तरह के क्वेश्चन लिखूंगी पहले, तो ये वैसे तो इसके डिफरेंट पार्ट हैं इस क्वेश्चन के, लेकिन फिलहाल अभी मैं मेंशन करती हूँ। स्टूडेंट्स, मैंने ना ये दो क्वेश्चन कॉपी किए, क्वेश्चन नंबर वन और नहीं, Part 1 और पार्ट 5। इसका मतलब ये नहीं कि हम सिर्फ यही क्वेश्चन करेंगे, जस्ट मैं आपको कंपैरिजन करवाने वाली हूँ। देखिए, ये जो है ये टू बाय टू का मैट्रिक्स है, टू मल्टीप्लाई बाय टू, और ये जो है ये थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री का मैट्रिक्स है। इसका डेटरमिनेंट निकालने का तरीका अलग है, अलग फॉर्मूला है, और इसका अलग है, लेकिन दोनों ही बहुत बहुत ज्यादा आसान है। चलें टू बाय टू के मैट्रिक्स से स्टार्ट करते हैं। कैसे स्टार्ट करेंगे कि पहले तो बता देती हूँ कि मैं आपको जो ये मैट्रिक्स है ना, आपको वैसे ही कॉपी करना होगा, तो मैं कॉपी कर लेती हूँ। सही है, एक तरीका बता देते हैं करने का। फर्स्ट क्वेश्चन में तो आपको एक एक स्टेप बताया जाता है, सही है। फिर आपको एक चीज बताना चाहती हूँ कि ये इस मैट्रिक्स में सिर्फ जस्ट बताने के लिए कि ये वैल्यू ए है और ये बी और ये सी और ये डी, मतलब कि इस कोने में डी है, ये सी है, A B C D, A B C D. अच्छा, फॉर्मूला होता है हमारे पास डेटरमिनेंट को फाइंड आउट करने का, A D minus B C. तो आपने भी सिंपल ऐसे ही करना है, A D minus B C है ना, तो minus five multiply by minus four, फिर माइनस तो फॉर्मूले का है, बी में क्या है, ये बी है, देखें बी बी माइनस थ्री और सी थ्री, मल्टीप्लाई करना माइनस करना answer, minus minus plus, five four twenty, minus minus plus, plus plus plus, three three nine, तो ये आपके पास आएगा और आप इसका सम करेंगे तो ये आ गया ट्वेंटी नाइन। ये सॉल्व हो गया। आप इतना आसान है डेटरमिनेंट निकालना। अब मैं ना पार्ट 5 करवा रही हूँ डायरेक्ट पहले, ताकि कंपैरिजन हो सके कि थ्री बाय थ्री का कैसे होता है। अच्छा, मैं ये करवाने वाली थी, लेकिन मैंने कहा पहले इसके ही दो तरह के क्वेश्चन और प्रैक्टिस कर लें ताकि आपको सही तरीके से क्लेरिफाई हो जाए। मैं डायरेक्ट फॉर्मूला अप्लाई करूंगी A D minus B C. अच्छा, यहाँ डायरेक्ट नहीं, मतलब फॉर्मूला रख के A D minus B C करना है ना, तो फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है, लिख देते हैं ना, डायरेक्ट कर लेते हैं थोड़ा, आपको पता है ए डी ही किया है, और फिर माइनस बी सी है वन थ्री ज़ा थ्री। अच्छा, अगर माइनस आता तो मैं ब्रैकेट मेंशन करती, सही है। तो क्या हो जाएगा हमारे पास, माइनस माइनस प्लस, तो ये माइनस का फिफ्टीन आ जाएगा हमारे पास। सॉरी, मैंने ना यहाँ ना माइनस मेंशन नहीं किया, बुक में आंसर देखो ना फिर पता चलता है कि आपने क्या कारनामे अंजाम दिए। यहाँ माइनस है, ठीक है, तो अगर यहाँ माइनस है तो माइनस माइनस प्लस, तो ये प्लस आएगा, तो प्लस माइनस बारह में से तीन गए तो क्या आंसर आएगा आपको पता है? नहीं पता, अच्छा बता देती हूँ। बारह में से तीन गए तो नाइन, बुक में ना ये नाइन आंसर था, तो पता चला कि कारनामा किया हमने।
खैर ये मिस्टेक हो गई थी और क्वेश्चन रिजॉल्व हो गया। एक और कर लेते हैं, आप उसे मिस्टेक नहीं करेंगे। करें A D minus B C लिखना होगा, चल लिख देती हूँ A D minus B C, और आपका फॉर्मूला थ्री वन ज़ा three minus plus minus three, two five ज़ा टेन माइनस फॉर्मूले का, और ये भी माइनस आ रहा है, टू फाइव ज़ा टेन माइनस का ten minus plus minus minus three minus minus plus ten plus minus minus three में से टेन गए और सेवन। अब मैं बुक में चेक करती हूँ, ये ना गलत हो गया, बल्कि सही हो गया भाई, इतनी ईजी क्वेश्चन है। ये सोच रही थी मैं आप लोगों को खुद करने के लिए दूँ, फिर मैंने कहा इतना सा तो टाइम लगेगा, A D minus B C तो लिखना है और फिर जो है फॉर्मूला अप्लाई करना है, और ये खैर हो गई। टू वन ज़ा two minus two plus minus minus two, two five ज़ा टेन माइनस टेन, और फॉर्मूले का अपना टेन ना भूलिएगा, सही है। माइनस माइनस प्लस, तो ये माइनस टू प्लस टेन, तो ये आ गया एट। इतनी सी बात थी तो मैंने कहा कर लेते हैं। चलें अब करते हैं थ्री बाय थ्री का मैट्रिक्स। आपको पता है कि थ्री बाय थ्री के मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट करने का भी एक तरीका होता है। आप लोग बस उसको देखिएगा, भले उसको अप्लाई नहीं कीजिएगा, लेकिन आपको पता होना जरूर चाहिए। मैं लिख देती हूँ, लिखूं? देखें भाई तरीका ये होता है, मैं ये ऐसे ही लिख रही हूँ, ये नहीं है इसका मतलब बता रही हूँ कि ऐसे ही बता रही हूँ, बल्कि ये नहीं बनाना चाहिए, अच्छी बात नहीं है। अब ये भी नहीं, स्ट्रेट ब्रैकेट होना चाहिए, ये नहीं बनता determinant निकालते वक्त, सही है। अच्छा करना क्या होता है, सबका नंबर सिंबल ना ए होता है इसमें ना, सब ए के बराबर होते हैं, लेकिन ना ए की ना कोडिंग होती है। कोडिंग किस तरह होती है कि ये वन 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 होते हैं, ये टू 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 होते हैं और ये थ्री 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 होते हैं। अब ये सब वन तो नहीं हो सकते ना, कुछ तो डिफरेंस देना चाहिए। तो ये वन वन होते हैं, ये वन टू होते हैं, ये वन थ्री होते हैं, ये टू वन होते हैं, ये टू टू होते हैं, ये टू थ्री होते हैं, ये थ्री वन होते हैं, ये थ्री टू होते हैं, ये थ्री थ्री होते हैं। अब सबके नाम डिफरेंट हो गए। इन शॉर्ट मैंने पहले वन वन लिखा, फिर टू टू, फिर थ्री थ्री। ये वाली रो वन की रो, ये वाली रो टू की रो, ये वाली रो थ्री की रो। फिर मैंने क्या किया, ये वाली रो वन की रो, ये वाली रो टू की रो, ये वाली रो थ्री की रो। मतलब एक बार वन टू थ्री ऐसे लिखा, एक बार वन टू थ्री ऐसे लिखा। खैर इसमें लंबा नहीं करते काम। अब स्टार्ट करते हैं, हमें करना क्या होगा। इसको सॉल्व करने का तरीका, इसको सॉल्व करने का तरीका भी ना फॉर्मूला वाइज दिया हुआ है, लेकिन मैं आपको डायरेक्टली एक रिप्रेजेंटेशन करके दिखा रही हूँ। आप लोग बुक में ना इसकी रिप्रेजेंटेशन देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। जैसे होता ये है कि अगर मैंने आ, बताती हूँ, अगर मैंने ये ये कॉलम लिया, सही है, या इस तरह करता, अगर मैंने ये वाला वर्ड चूज किया तो मैं ये साइड और ये साइड चूज, ये साइड और ये साइड नहीं लूंगी, सिर्फ ये लिखूंगी, सही है। इसी तरह अगर मैंने ये चूज किया है तो मैं ये वाली साइड इसके साथ, इसके बीच साइड में कोई जो भी आ रहा हो नहीं लूंगी, ये बीच वाली कॉलम जो है नहीं लूंगी, करके दिखा देती हूँ ना, ठीक है। स्टार्ट करें।
चलें स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट ऐसा करना कि मैंने थ्री लेना है ना, अगर ये वाला थ्री ले रही हूँ मैं, सही है। तो पहले तो हमें इस तरह सेट बना लेने डिफरेंट। ये थ्री लिखा, सेट बना लिए, फिर ये माइनस थ्री लिखा, सेट नहीं है मतलब ये डिटर्मिनेंट की कहानी है, और फिर माइनस फोर लिखा, सही है, ये लिखा, ये लिखा, ये लिखा, तीन हो गए। अच्छा माइनस नहीं, अच्छा इसका अपना फॉर्मूले का माइनस है ना, तो इसलिए मैंने माइनस मेंशन कर रही हूँ, सही है। अदरवाइज यहाँ प्लस आता है तो माइनस प्लस माइनस, यहाँ प्लस होता है, यहाँ फॉर्मूले का ही माइनस होता है, यहाँ पहले से माइनस था ना। देखें होता है इस तरह है कि आपके पास एक बार माइनस और एक बार प्लस लिखना होता है आपको। अब यहाँ पहले से माइनस था तो मैंने कर दिया माइनस माइनस प्लस, क्योंकि इसके साथ माइनस है, और यहाँ प्लस था तो प्लस माइनस माइनस, क्लियर है, ठीक है। अच्छा अब करें, अब ये लिया है ना मैंने, तो ये और ये नहीं लेना, ये लेना है वन माइनस वन माइनस फाइव और माइनस फोर। अब ये लिया है तो मुझे ये और इसके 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 बराबर वाले और ये नंबर्स नहीं लेने, ठीक है। तो मैं ये लूंगी फोर जीरो और माइनस फाइव माइनस फोर, ठीक है। इसी तरह अगर ये है तो ये और ये नहीं, four one zero minus one, clear है। एक और क्वेश्चन कर लेंगे, क्लियर हो ही जाएगा। अब करना क्या होता है, आपको करना होता है वही A D minus B C, इसका A D minus B C, A D minus B C, A D minus B C. तो मैं फॉर्मूला नहीं लिख रही, मैं कर रही हूँ डायरेक्ट। कैसे करेंगे D minus B C, one four ज़ा फोर प्लस माइनस माइनस वन फाइव से, अच्छा बीच में माइनस होता है, याद है ना, A D minus B C, one five ज़ा फाइव माइनस माइनस प्लस, तो होगा माइनस ही क्योंकि फॉर्मूले का माइनस होता है, ठीक है ना। अच्छा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन प्लस माइनस माइनस, क्या कर रही हूँ, ब्रैकेट बनाना है, माइनस सिक्सटीन, ठीक है। जीरो फाइव ज़ा जीरो, तो जीरो माइनस जीरो लिख देती हूँ इस बार। अच्छा ये माइनस फोर है, फोर वन ज़ा फोर माइनस फोर, वन जीरो जीरो माइनस जीरो, इस तरह मैंने लिख दिया। अब मैं आंसर मेंशन करती हूँ, थ्री है, माइनस माइनस क्या होगा प्लस, तो माइनस का नाइन आएगा, ये प्लस का थ्री तो ऐसे ही था, ये माइनस सिक्सटीन ऐसे ही आ जाएगा, और ये माइनस का फोर तो पहले से था, और ये माइनस फोर भी ऐसे ही आ जाएगा। अब आगे सॉल्यूशन करते हैं हम। थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन प्लस माइनस माइनस थ्री सिक्सटीन ज़ा क्या होता है forty eight plus minus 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 plus sixteen. अब इनको ज़रा कैलकुलेटर में सॉल्व कर लेती हूँ मैं एक मिनट। मैंने जब इन दोनों को पहले ऐड किया, माइनस माइनस प्लस होता है तो अलग नंबर आया, फिर मैं इसको प्लस सिक्सटीन किया तो मतलब माइनस का आ गया होगा ना, तो इसको मतलब ये मैंने इनको सॉल्व किया ना तो मेरा आंसर जो है वो आया माइनस का fifty nine, minus minus plus seventy five आएगा, फिर सेवेंटी फाइव में सिक्सटीन निकालेंगे तो आपके पास माइनस का फिफ्टी नाइन आ जाएगा। तो ये आपका हो गया आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, पार्ट सिक्स। चलें, अगर ऊपर वाले पार्ट में आपको एक कंप्लीट समझ में नहीं आया होगा तो एक बार हम दोबारा कर लेते हैं तो हमें समझ में आ जाएगा। माइनस थ्री फोर और माइनस फाइव के पेयर में मैं इसको लिख रही हूँ। माइनस थ्री सही है, फिर आपको पता है फोर माइनस माइनस अपना होता है, यहाँ तो नहीं है लेकिन फॉर्मूले का माइनस होता है तो मैंने माइनस लिख दिया, ठीक है। और फोर भी तो लिखना है, फोर ये रहा फोर नजर आ रहा आ रहा होगा। फिर हम लिखेंगे माइनस फाइव। अच्छा यहाँ फॉर्मूले का प्लस होता है, यहाँ पर इसकी वजह से माइनस आ रहा है, ठीक है ना। रिमेम्बर, बिल्कुल रिमेम्बर रखिएगा, मेरा शॉर्ट स्टेप में करना कहीं आपके कॉन्सेप्ट को खराब ना कर, ठीक है। अब ये लिया है तो ये वाली रो और ये वाली रो नहीं लेंगे तो ये दोनों ये दोनों लेंगे। माइनस थ्री और थ्री, माइनस फाइव और फाइव, इस तरह जब फोर लेंगे तो ये और ये नहीं लेंगे। Two one minus five five, two one minus five और फाइव, इस तरह इसके दफा में टू माइनस थ्री वन थ्री। इसका मतलब जो इनके रास्ते में आ रहा है ना वो नहीं लेना, सिंपल पंगा नहीं लेना है इनसे ना हमने, ठीक है। अच्छा ये माइनस थ्री तो ऐसे ही हो गया, यहाँ ए डी माइनस बी सी का फॉर्मूला अप्लाई होंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन माइनस प्लस माइनस, सही है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन माइनस प्लस माइनस। अच्छा फॉर्मूले का भी एक माइनस है, सही है, और ये माइनस फिफ्टीन भी आ गया है। अब क्या करें, आ गया है, ठीक है, तो कर्ली ब्रैकेट बनाए, बना देते हैं, सही। अच्छा माइनस फोर तो ऐसे ही है, टू फाइव ज़ा टेन और फिर माइनस आ गया, माइनस माइनस प्लस माइनस तो फाइव आएगा माइनस का, ऐसा हो रहा है भाई, सही नहीं हो रहा। अच्छा टू थ्री ज़ा सिक्स, यहाँ भी माइनस आएगा, सही है, और फिर माइनस और वन थ्री ज़ा थ्री, तो माइनस का थ्री। अब सबसे पहला काम तो हमारा इन माइनस को सॉल्व करने में गुजर जाएगा टाइम, चलो कोई नहीं, खैर है। माइनस फिफ्टीन और प्लस फिफ्टीन तो जीरो हो रहा है, ये पूरी वैल्यू को जीरो कर देगा, चलो करके देखते हैं भाई, सही है। अच्छा minus minus plus ten plus five minus five minus minus plus six और थ्री नाइन, ओके। अब सॉल्यूशन करें, मैंने माइनस माइनस प्लस करके प्लस भी कर दिया, मैं यहाँ भी कर सकती थी लेकिन नहीं। अच्छा ये कैंसिल हो गया, जीरो हुआ तो इसको भी पूरी वैल्यू को जीरो कर देगा, तो यहाँ हो गया जीरो। ये टेन प्लस फाइव फिफ्टीन हुआ, फिफ्टीन फोर ज़ा क्या होगा, फिफ्टीन फोर ज़ा होगा आई थिंक सो सिक्सटी, सही है। और minus plus minus five nine ज़ा होगा फोर्टी फाइव। अब ये माइनस माइनस प्लस तो सिक्सटी और फोर्टी फाइव कितने हो जाएंगे हमारे पास, हो जाएंगे वन हंड्रेड एंड फाइव। तो ये सॉल्व हो गया। अब आप लोग को समझ में आ गया होगा, थोड़ा सा रिवर्स करके देख लिया करें अगर कोई बात तेजी से मैं बोल जाऊं जो समझ में ना आए। ओके सही है।
चलें अब करते हैं पार्ट 9। देखिए 7 और 8 ना सेम है, है तो 9 भी सेम अगर आप लोग गौर करें, लेकिन एक 0 आ रहा है तो मैंने कहा करवा दूं। तो ये 7 और 8 आप लोग ट्राई करेंगे, ट्राई क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे और इंशाल्लाह आप लोग सॉल्व कर लेंगे। हम ये करते हैं, ठीक है, एक बार प्रैक्टिस हो जाएगी। प्रैक्टिस में क्या करना है कि आपको पता है 1, सही है, माइनस 0 इस तरह और प्लस 4, और ये आपके सेट्स बन गए, मतलब डिटर्मिनेंट की मैट्रिक्स। चलें करते हैं। अब करना क्या है, हमने 1 लिया है ना, तो हमें ये भी नहीं लिखना और ये भी नहीं लिखना, सही है। तो 3 5 माइनस 5 3 लिखना है, 3 5 माइनस 5 3 लिखना है, सही है। अब 0 है तो ये और ये दोनों नहीं लिखना है, सही है। यहाँ पर आप प्रेस कर दें उंगली और यहाँ पर रखें तो आपको पता है माइनस टू और थ्री और माइनस फाइव थ्री बच रहा है, सही है, समझ तो आ गया होगा। अब ये और ये नहीं लिखना तो माइनस टू और थ्री और थ्री और फाइव बच रहा है आपके पास, है ना। चलें अब सॉल्व करते हैं। अच्छा ये वैल्यू ना पूरी ज़ीरो ही होने वाली है, तो मैं इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करके लिख के दिखाऊं, इससे बेटर ये है कि मैं यहाँ डायरेक्टली ज़ीरो लिख दूँ, सही है। अगर आप लोग चाहें तो स्टेप करके भी दिखा सकते हैं, इसमें भी कोई मसला नहीं है। यहाँ पे क्या होगा, 1 है तो थ्री थ्री ज़ा नाइन माइनस फॉर्मूले का फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो ये माइनस का ट्वेंटी फाइव आ रहा है, सही है। तो मुझे करली ब्रैकेट बनाना पड़ गया फिर। चलो अब मैं अगले में ना सॉल्व कर लूँगी नेक्स्ट टाइम, आप लोग सॉल्व। अरे टू फाइव ज़ा टेन, माइनस का टेन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो माइनस का नाइन, इस तरह का आंसर आया। अब ये 1 से तो कोई पता आपको कोई अहमियत नहीं है, नाइन प्लस ट्वेंटी फाइव करें थर्टी फोर आ जाएगा, प्लस क्यों किया, माइनस माइनस प्लस होता है, और ये जीरो तो ऐसे ही है जो कि ख़त्म हो गया, इसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। प्लस जीरो कुछ भी हो कोई इंपॉर्टेंस नहीं, माइनस में हो प्लस में हो, माइनस माइनस प्लस नाइनटीन, माइनस का नाइनटीन को 4 से मल्टीप्लाई जब मैं करूंगी तो सेवेंटी सिक्स आएगा, तो माइनस सेवेंटी सिक्स, ठीक है। अब प्लस माइनस माइनस सेवेंटी सिक्स में से थर्टी फोर गए तो आंसर आएगा 42, सही है। तो ये सॉल्व हो गया। अच्छा आप ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन नंबर 10 और 11 को है तो सिंपल, बस थोड़ा सा फर्क है। चलें अब क्वेश्चन नंबर 10 करते हैं। अल्फाबेट जी में, इससे आप परेशान नहीं होइएगा, तरीका वही है। तरीका क्या है कि आप 0 लिखें और फिर आप लिखेंगे क्या, सी डी और एक्स वाई, है ना, इस तरह। फिर आप माइनस लिखेंगे, करीब हो गया, करीब होना नहीं चाहिए था इसको। अच्छा आप ए लिखा आपने और फिर क्या होगा, 0 0 डी और वाई। आपको पता है मैं कैसे सिलेक्ट कर रही हूँ रो कॉलम में से। फिर लिखा प्लस बी, तो आएगा क्या आएगा, ये दोनों और ये दोनों, ये बी वाले ये और ये नहीं आएंगे। 0 सी 0 एक्स। आज सॉल्व करते हैं। आपको पता है ये पूरा 0, ये इसने 0 ही हो जाना है। इसको देख लेते हैं, 0 वाई ज़ा 0, चलो भाई 0 ही आया, 0 डी ज़ा 0, लो 0 ही आया तो इसने भी 0 हो जाना। अच्छा 0 एक्स ज़ा ज़ीरो और यहाँ भी ज़ीरो, तो ज़ीरो से ज़ीरो तो सब इन शॉर्ट ज़ीरो ही आएगा। पूरी वैल्यू का आंसर क्या ज़ीरो, कि यहाँ भी ज़ीरो हो गया, यहाँ भी ज़ीरो हो गया और यहाँ भी ज़ीरो हो गया, तो आपका आंसर भी क्या हो गया, ज़ीरो हो गया। आप अलेवन कर लेते हैं, ये तो बहुत ही सिंपल था, खामखा अल्फाबेट्स देख के देख कर परेशान हो रहे थे आप लोग। अच्छा नहीं हो रहे थे, अच्छा मुझे लगा हो रहे होंगे। खैर चलें पार्ट इलेवन सॉल्व करते हैं सेम स्टेप के साथ। माइनस टू कुछ चेंज नहीं हो रहा, कुछ तब्दील नहीं हो रहा, तब्दीली आई ही नहीं है कभी। अच्छा यहाँ पर x और ज़ीरो और वन और माइनस वन सेलेक्ट होगा, ज़ीरो ऐसे ही रहेगा, माइनस का फॉर्मूले का हिस्सा है। अच्छा माइनस सिक्स माइनस फोर वन और ये माइनस वन। हेलो हेलो आवाज़ आ रही है? आवाज़ तो आ रही है यकीनन। अच्छा ज़ीरो, अब यहाँ पे हमारे पास माइनस सिक्स और एक्स माइनस फोर और ज़ीरो, सही है। अच्छा माइनस टू ऐसे ही, एक्स वन सा एक्स माइनस का ज़ीरो आने वाला है, तो माइनस ज़ीरो लिखने का कोई फ़ायदा नहीं, तो मैं लिख ही नहीं रही, अब ऐसे कर रही हूँ, ठीक है। ये पूरी वैल्यू ज़ीरो होने वाली है, कोई इंपॉर्टेंस नहीं, ये भी पूरी वैल्यू ज़ीरो होने वाली है, सही है। तो हमारे पास आंसर किस तरह आएगा, तो भाई ये तो यहीं सॉल्व हो गया और आंसर आ गया। आंसर क्या आया, माइनस माइनस प्लस का टू एक्स प्लस का टू एक्स। इन क्वेश्चंस को इतना आसान होने का कोई हक नहीं है। चलें खैर, यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर वन जो है वो मुकम्मल हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो में हम 19.1 के या matrices या डिटर्मिनेंट के कॉन्सेप्ट्स पर डिफरेंट क्वेश्चन करेंगे। जो लोग इस वीडियो को इसलिए देख रहे हैं कि वो matrices और डिटर्मिनेंट सीख रहे हैं तो वो देख सकते हैं बिल्कुल, क्योंकि रूल्स जो है वो किसी भी बुक से रिलेटेड क्यों ना हो सेम ही होते हैं। फैक्टराइजेशन हो, फॉर्मूला एप्लीकेशन हो या matrix and matrices and determinants हो, रूल्स जो है वो सेम रहते हैं। ठीक है स्टूडेंट, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को आगे शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।